पेट साफ करने और कब्ज को जड़ से खत्म करने का अचूक इलाज। दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम शरीर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम में से एक Constipation यानी कि कब्ज के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपका पेट ठीक से साफ नहीं हो रहा है, मोशन प्रॉपर नहीं आ रहा है, तो कुछ ही दिनों में ही आपके शरीर में 30 से 40 बीमारियां हो सकती हैं। इसलिए इसका जल्द से जल्द इलाज करना जरूरी है। दोस्तों, जो हम खाना खाते हैं और यह खाना जब पचता है और पचने के बाद जो वेस्ट मटेरियल बनता है वो हमारे शरीर से बाहर निकलना जरूरी होता है। जो वेस्ट मटेरियल होता है, जिसको हम मोशन या फिर मल कहते हैं, उसमें बहुत सारा बैक्टीरिया होता है और उसके अंदर बहुत सारा टॉक्सिन्स होता है। समझो अगर वो हमारे शरीर से बाहर नहीं निकला तो क्या होगा? वो आंतों में जाकर चिपक जाता है और जब वो आंतों के दीवारों में जाकर चिपक जाएगा तो फिर धीरे-धीरे सड़ना शुरू हो जाता है, जिससे टॉक्सिन्स पैदा होने लगते हैं और शरीर में बीमारियां पैदा होना शुरू हो जाती है। जब हमारा पेट अच्छे से साफ नहीं होता, मल अगर हमारे शरीर से हर रोज नहीं निकलता, तो इस प्रॉब्लम को Constipation यानी कि कब्ज कहा जाता है। तो आज के समय में हर पांच में से तीन लोग कब्ज की प्रॉब्लम से परेशान हैं। ज्यादातर लोग ऐसे हैं, या तो उन्हें कब्ज की प्रॉब्लम है या ब्लोटिंग की प्रॉब्लम है या उनको एसिडिटी की प्रॉब्लम है। तो आज के समय में ये प्रॉब्लम कॉमन बन चुकी है। दोस्तों, कब्ज से आराम पाने के लिए लोग भारी मात्रा में चूर्ण खा रहे हैं, एंटासिड पी रहे हैं, सलाद ज्यादा खा रहे होते हैं, फाइबर फ्रूट खा रहे होते हैं, लेकिन इससे कब्ज में आराम मिलता है? नहीं मिलता। क्या दवाइयां, टैबलेट्स वगैरह काम करती हैं? ऑफ कोर्स नहीं करती। तो आखिर इसका इलाज क्या है? जी हाँ, आज हम इसी प्रॉब्लम के बारे में जानने वाले हैं। आखिर कब्ज होता क्यों है और इसका इलाज हम घर पर कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो में बताए गए नियम और रेमेडी बहुत ही कमाल का और बहुत ही इफेक्टिव है। जी हाँ, आज हम इसी प्रॉब्लम के बारे में जानने वाले हैं कि आखिर कब्ज क्यों होता है और इसका इलाज क्या है। साथ ही हम आपको कुछ बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय बताएंगे जिसके जरिए आप कब्ज की प्रॉब्लम से बहुत ही जल्दी आराम पा सकते हो। दोस्तों, हमारे शरीर में जितनी भी बीमारियां होती हैं उनका जन्म हमारे पेट से ही होता है। अगर पेट को सही ना किया जाए तो किसी भी बीमारी का कितना भी ट्रीटमेंट कर लें उसका कोई फायदा नहीं होने वाला। कब्ज के बारे में यह कहा जाता है कि यह कोई बीमारी नहीं है, लेकिन इसकी वजह से हमारे शरीर में कई सारी बीमारियां, परेशानियां पैदा हो सकती है। कब्ज की वजह से हमारा हार्ट, लीवर, किडनी, स्किन, बाल, हमारी हड्डियां, हमारे टिश्यूज, सब कुछ इफेक्ट होता है, क्योंकि हम जो खाना खाते हैं उसी की ताकत से हमारा शरीर रूपी मशीन चलता है और वो खाना सही तरीके से पचा नहीं, सही तरीके से शरीर से निकला नहीं, शरीर के अंदर रह गया तो वो वेस्टेज, वो टॉक्सिन्स, वो बैक्टीरिया शरीर के अलग अलग जगहों में जाकर उस ऑर्गन को डैमेज करते हैं और फिर हमारा शरीर बीमारियों का घर बनने लग जाता है। तो दोस्तों, आखिर ये कब्ज यानी Constipation होने का रीजन क्या है, क्या वजह है? तो इसके कारण की बात की जाए तो इसके होने के काफी सारे कारण होते हैं, लेकिन उनमें से जो सबसे बड़ा कारण होता है ये वो है जो हम खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद वो खाना ब्रेकडाउन होता है, ब्रेकडाउन होने के बाद वो जठर में जाता है, जिसे जठराग्नि कहते हैं। वो खाना फिर जूस में कन्वर्ट होता है और जूस में कन्वर्ट होने के बाद पूरी बॉडी के पार्ट्स में सप्लाई होता है। किसी कारण से अगर हमारा जठर वीक हो गया हो तो शरीर में वात बढ़ सकती है, क्योंकि आपको पता होगा कि जो कब्ज की प्रॉब्लम है वो वात की प्रॉब्लम होती है। जठर जो कमजोर होता है, जो प्रॉपर तरीके से खाने को जूस में कन्वर्ट नहीं कर पाता और पूरे शरीर में जा नहीं पाता, जिस वजह से यह प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा शरीर में जो वेस्टेज हैं वो बाहर नहीं निकल पाते। इसका पहला वजह है डिहाइड्रेशन। जी हाँ, पानी की कमी या बहुत सारा शराब का सेवन करना। कुछ ऐसे पेय पदार्थ होते हैं जैसे कोला, अल्कोहल वगैरह, जो कि शरीर में डिहाइड्रेशन करते हैं, जिसकी वजह से जो मल बनता है वो टाइट हो जाता है और उसे निकालने में दिक्कत होती है। दूसरा कारण है कि मैदे से बनी चीजें ज्यादा खा रहे हैं, बाहर का तला भुना खाना ज्यादा खा रहे हैं, ज्यादा दवाइयों का सेवन कर रहे हैं, फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल भी नहीं है। इसके अलावा आप फाइबर की चीजें या सलाद ज्यादा नहीं खाते हैं तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। छिलके वाली दालें अगर आप नहीं खाते हैं तो भी ये दिक्कत हो सकती है। आप चावल बहुत ज्यादा खाते हैं तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो आइए अब जानते हैं इनके सिम्टम्स यानी कि लक्षण के बारे में। आप सुबह फ्रेश होने के लिए वॉशरूम जाते हैं और शरीर से मल अच्छे से नहीं निकलता है, एक बार में फ्रेश फील नहीं होता, कई बार दिन में वॉशरूम जाने की महसूस होती है। जिन्हें नसों में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है या ऐसे लोग जिनको रेगुलर बेसिस पर माइग्रेन की, सिर दर्द की प्रॉब्लम रहती है, उन सभी लोगों में कब्ज होने की संभावना बहुत ज्यादा पाई जाती है। जिनके भी शरीर में एक्जिमा, दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम देखते हैं, सफेद दाग की प्रॉब्लम देखते हैं, चेहरे पर पिगमेंटेशन, झाइयां देखते हैं, इसके साथ साथ शरीर में थकान रहना, नींद प्रॉपर नहीं आना, बेचैनी होना, ये सभी प्रॉब्लम कहीं ना कहीं Constipation से जुड़ा हुआ है। अगर Constipation को समय पर सही कर लिया जाए तो बहुत ही अच्छा होता है। इसके लिए आपको क्या करना है, रोज ढाई से तीन लीटर पानी पीना है। खूब हरा साग सब्जी खाएं। दिन में एक बार ग्रीन जूस पिएं, जिसमें पालक, खीरा और आंवला तीनों को मिश्रण करके जूस बनाकर पीजिए। इन तीनों को मिलाकर जूस बनाकर पिएंगे तो बहुत अच्छा फायदा देखने को मिलेगा।
इसके अलावा स्प्राउट्स ज़्यादा मात्रा में खाएँ, हर रोज दो केले ज़रूर खाएँ। इसके साथ साथ आधे से पौने घंटे की डेली बेसिस पर वॉक और योगासन करें। यह आपके Constipation को ठीक करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। खाने में देसी घी का इस्तेमाल किया करें, इससे आंतों में लिब्रिकेशन बना हुआ रहता है। इससे जो हमारा खाना है धीरे धीरे सरकता हुआ नीचे की तरफ़ आता है। इसके अलावा दिन के खाने में छाछ यानी कि बटर मिल्क का इस्तेमाल किया करें। पुदीना, काली मिर्च, भुना हुआ जीरा और हींग इसे कूट लें और कूट कर छाछ में डालकर रोजाना खाना खाने के साथ एक गिलास पिया करें। इससे आपको कभी भी एसिडिटी या फिर Constipation की शिकायत नहीं होगी। खाना खाने के तुरंत बाद बैठे नहीं, 20 मिनट तक हल्का टहलें। इससे आंतों के माध्यम से खाना नीचे आ जाएगा और जब खाना नीचे आ जाएगा तो उसकी वजह से मल प्रॉपर आएगा। चलिए मैं आपको अब कुछ बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय के बारे में बताता हूं, जिसके इस्तेमाल से कब्ज के प्रॉब्लम, Constipation के प्रॉब्लम को आप जड़ से खत्म कर सकते हो। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, दो बड़ा चम्मच धनिया के बीज लेने हैं, दो बड़ा चम्मच सौंफ लेना है, यहाँ पर बड़ी सौंफ या फिर छोटी सौंफ कोई सा भी सौंफ ले सकते हैं। दो बड़ी चम्मच जीरा लेना है, दो चम्मच अजवाइन लेना है, आधा चम्मच हल्दी लेना है, एक चम्मच की मात्रा में लेना है मुलेठी। इस तरह का मुलेठी दोस्तों आपको किसी भी पतंजलि स्टोर में मिल जाएगा। आठ से दस हरड़ ले लीजिए और आठ से दस छोटी इलायची ले लीजिए और इसके बाद दो चम्मच की मात्रा में काला नमक ले लीजिए। यहाँ पर आपको धनिया, सौंफ, जीरा और अजवाइन को हल्का सा सेंक लेना है, है ना। एक से डेढ़ मिनट तक इसे सेंक लीजिएगा और इन सभी चीजों को ग्राइंडर जार में डालकर अच्छी तरीके से पीस लीजिए। पीसने के बाद आपको इस तरह का पाउडर देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको करना यह है कि जो काला नमक हमने लिया है उसको इस पाउडर के अंदर डाल देना है। नमक हमेशा थोड़ा ज्यादा होना चाहिए क्योंकि ये आपके पाचन एंजाइम्स को बढ़ाता है, डाइजेशन में आपकी मदद करता है। चलिए इसको लेना कैसे है इसके बारे में जान लेते हैं। इसके लिए आपको एक गिलास गुनगुना पानी लेना है, फिर आपको यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा लेना है और इस अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके इसका रस निकाल लीजिए और इस रस को पानी में मिक्स कर देना है। यहाँ पर आपको एक से डेढ़ चम्मच की मात्रा में अदरक के रस को इसमें मिला देना है। इसके बाद जो हमने पाउडर तैयार किया है, इस पाउडर का एक चम्मच इस पानी के अंदर डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर मैं टीस्पून का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है। और फिर इसे घोलकर आराम से सिप सिप करके पी लेना है और ऐसा आपको रेगुलर पंद्रह दिनों तक करना है और इसे आपको सुबह सुबह खाली पेट लेना है। ज्यादा दिनों तक इसको फॉलो करने की जरूरत नहीं है। पंद्रह दिनों के अंदर अंदर आपका कब्ज, Constipation जड़ से ठीक हो जाएगा।
ये आपके एसिडिटी को ठीक करेगा, ब्लोटिंग को ठीक करेगा, शरीर में होने वाली थकान या फिर सूजन को ठीक करेगा। यूरिक एसिड की दिक्कत है तो इससे भी आराम मिलेगा। शरीर में होने वाले किसी भी तरह का दर्द इससे ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ये रामबाण औषधि है, इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ, और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू.